जाट भाइयों, राम राम। मैं आरती तालान, तालियान खाप की बेटी हूँ। आपसे बस इतना कहना है कि अगले कुछ दिनों में मतदान है और हमें अपने आने वाली पीढ़ियों का भविष्य देखकर राष्ट्रहित में मतदान करना है। एक बात पहले ही स्पष्ट कर दूं कि ना तो मैं और ना ही मेरे परिवार का कोई व्यक्ति किसी राजनीतिक दल का सदस्य है, परंतु राष्ट्रहित के विषय पर अपनी राय रखना अपना कर्तव्य समझती हूँ। यह सच है कि हमारे कुछ भाइयों के मन में सरकार के प्रति कुछ नाराजगी है। वैसे शिकायत तो सरकारों से हमारी हमेशा से ही रहती आई है। मुख्यमंत्री वीर बहादुर सिंह से लेकर नारायण दत्त तिवारी, मुलायम सिंह, मायावती जी और अखिलेश तक। चौधरी चरण सिंह प्रधानमंत्री थे तो हम उनके घर तक भी पहुंच गए थे विरोध करने। वीर बहादुर सिंह को तो हमने करवे का पानी तक पिलवा दिया था। लेकिन वो नाराजगी इतनी बड़ी नहीं है कि हम मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद, हाजी गल्ला जैसे गुंडों के नेता अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनवा दें और उस आजम खान को जेल से बाहर निकलने में मददगार बन जाए जिसकी मक्कारी के कारण मुजफ्फरनगर दंगा हुआ था, जिसके बाद हमारे बच्चे मुकदमों में उलझे रहे थे। हम भूले नहीं हैं जब पांच साल पहले शाम ढलते ही अंधेरा कायम हो जाता था। कभी शाम को बिजली नहीं आती थी, रात रात भर खेत में पड़े रहते थे पर दो बीघा खेत नहीं भरता था। सुबह घर लौटने पर पता चलता था कि भैंस चोरी हो गई है। दो दिन खेत नहीं गए तो ट्यूबवेल से मोटर चोरी हो जाती थी। खेतों में दिन दहाड़े बांधकर लूट लिया जाता था। रिश्तेदार भी दिन छिपने के बाद गांव में जाने से डरते थे। पिछले पांच साल में यह सब कुछ बदल गया है। किसान आंदोलन के नाम पर कुछ लोगों की नाराजगी है, यह बात ठीक है, कुछ चूक हुई है, परंतु कभी हमने सोचा है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एक भी किसान कृषि कानून से प्रभावित था क्या? बताओ। ठीक है, हम दिमाग का काम भी हाथ पैरों से लेते हैं, पर यह भी तो ठीक नहीं है कि उसे बिना यूज किए पूरा का पूरा पन्नी पैक ही भगवान जी को जाकर लौटा दें। अरे भाई, इतनी लड़ाई गन्ने के भाव पर लड़ी होती या बिजली के बिल पर लड़ी होती तो कितना फायदा हो गया होता। जरा सोचना एक बार, पता नहीं याद है या भूल गए। उन्नीस सौ नवासी में चौधरी अजीत सिंह मुख्यमंत्री की शपथ लेने वाले थे। आधी रात में मुलायम सिंह के पहलवानों ने उनके पंद्रह समर्थक विधायकों का अपहरण कर लिया था। पांच वोटों से चौधरी साहब हार गए और मुलायम सिंह मुख्यमंत्री बन गया। एक बार और बेमेल गठबंधन हुआ तो ये वो ही मुलायम है जिसने अनुराधा चौधरी के नाम पर चौधरी साहब का जीना हराम कर दिया था, बदनाम कर कर रख दिया था। थक हार कर वह सरकार से अलग हट गए और उन्हें कहना पड़ा कि जिस गाड़ी में सपा का झंडा उस गाड़ी में गुंडा।
मेरे जाट भाइयों, आज हर गांव से जाट लीडरशिप उभर रही है। 21 जाट चुनावी मैदान में हैं, जबकि अखिलेश ने जयंत चौधरी का इलाज बांधने के लिए नाहिद हसन, मोहम्मद हमीद, हाजी यूनुस, गुलाम मोहम्मद, महबूब अली और कमाल अख्तर जैसों को हमारी छाती पर बैठाने की साजिश रच रखी है। अगर गलती से भी ये जीत गए तो पहले ही दिन समाजवादी गुंडा पार्टी में भाग जाएंगे। मार्च सीट उदाहरण है, जयंत चौधरी वहां जीतने की स्थिति में थे। जानबूझकर संजय लाठर को उनके सामने उतार दिया है अखिलेश ने। बर्बाद करना चाहता है वो जयंत चौधरी को। याद रखना, सबसे बड़ा दुश्मन है वो जाटों का। जैसे पिछली बार मायावती की कैडर वोट लेकर चुनाव के तुरंत बाद लात मार दी थी उनको, ऐसे ही अगर कुछ विधायक जयंत के जीत भी गए तो उन्हें वह अपने साथ मिलाकर जयंत को लात मार देगा मायावती की ही तरह। परंतु मात्र जयंत चौधरी विषय नहीं है हमारा, उनके लिए तो अमित शाह ने भी कह दिया है और लिख कर रख लो, चुनाव के बाद जीत हो या हार, वह भाजपा में शामिल हो जाएंगे। यही उनके हित में है और यही लोग चाहते भी हैं। पर बात केवल उनकी नहीं है, बात हमारी बहन बेटियों की सुरक्षा की है। बड़ी मुश्किल से पिछले पांच साल में यह वातावरण बना है जब गुंडा तत्वों की संपत्ति पर बुलडोजर चला है और उनकी गुंडागर्दी पर लगाम लगी है। हम लोग वीर गोकुला, राजा राम जाट और महाराजा सूरजमल की संतान हैं, जो मुगलों से टक्कर लेते लेते मर तो गए, परंतु विदेशी ताकतों से समझौता नहीं किया। बाबर और खिलजी की संतानों से हमारा डीएनए मैच नहीं करता। हम सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, पर इनकी गुंडागर्दी नहीं। यह सही है कि हम।